तो hello everyone, welcome back to channel and my name is Nilesh Rajput. तो दोस्तों आज मैं बहुत ही अच्छी टॉपिक के ऊपर मैं आपसे लोगों से बातें करूंगा। क्या मैं Kuwait के अंदर आता हूं, ओके, तो क्या मेरा जो passport है वो कंपनी में जमा हो जाता है कि नहीं, ओके। तो इसके बारे में बहुत सारे भाई लोग को डाउट होता है कि अगर मैं Kuwait में जाऊंगा मेरा passport जमा हो जाएगा और मेरे साथ प्रॉब्लम हो जाएगा, तो मतलब मेरे साथ क्या होएगा, मैं कैसे घर पे जाऊंगा, ओके। तो बहुत सारे डाउट्स उनके दिमाग में रहते हैं दोस्तों। तो इसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा, उसी के बारे में मैं थोड़ा बहुत जानकारी मैं आप लोग को दूंगा, आपको समझाऊंगा कि क्या होता है यहाँ पे और passport क्यों जमा करती है, ओके। तो दोस्तों ये जो passport होता है, ओके, जैसे कि आप Kuwait के अंदर आते हो, ओके, जैसे आप एयरपोर्ट पे आप जैसे विजिट करते हो तो उस समय क्या होता है दोस्तों, कोई कोई कंपनी क्या होता है आपको खर्चा के लिए मतलब ट्वेंटी दिनार आपको देती है खर्चा के लिए, अदरवाइज जब आप रूम पे जाते हो तब आपको देती है, और जो आपका passport है दोस्तों वहाँ पे ले लिया जाता है, ओके। और उसके बाद कोई कोई कंपनी क्या होता है दोस्तों passport को नहीं लेती। जैसे कि हमारी जो कंपनी है, जिस कंपनी में मैं काम करता हूँ, यहाँ पे दो ऑप्शंस दिया जाता है दोस्तों। अगर आपको passport जो है अगर आप कंपनी के पास रखना चाहते हो रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए तो आप रख सकते हो, अदरवाइज जो passport है अपने पास रख सकते हो, ओके। तो दोस्तों हम बात करेंगे passport company क्यों रखती है, ओके। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे जो भाई लोग होते हैं दोस्तों, चाहे वो gulf country में कहीं भी काम करते होंगे दोस्तों, जो बहुत सारे लोग के पास जब passport हो जाता है तो बहुत सारे लोग खली बली हो जाते हैं। खली बली का मतलब ये होता है कि लोग क्या होता है ना, भाग के ज़्यादा पैसे के लालच में वो कहीं भी जाके काम करते हैं, ओके। तो इसके लिए जो कंपनी होती है दोस्तों वो passport को अपने पास रखती है, ओके। तो आप अब अभी आप समझ गए होंगे कि कंपनी passport क्यों रखती है, ओके। तो यही वजह है, ओके दोस्तों। दूसरी बात क्या है दोस्तों, passport कंपनी इसलिए रखती है क्योंकि आप जब इंडिया से Kuwait के अंदर आप आते हो दोस्तों तो कंपनी आपके पीछे बहुत ज़्यादा पैसा आपको खर्चा करती है आपको लाने के लिए यहाँ पे, ओके। आपको लाने के लिए बहुत सारे उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है और इसके लिए passport जो होता है अपने पास रखता है कंपनी कि आप कहीं भाग के जाए ना, ओके। मतलब आप कहीं भाग के जाके आपके काम ना करें या भाग के जाके कुछ भी आप गलत ना करें, ओके। तो इसके लिए कंपनी क्या होती है, जो passport होती है अपने पास रखती है, ओके। तो इसमें क्या होता है, passport जो होता है कंपनी के पास जो रहता है दोस्तों एक सिक्योरिटी के लिए उनके पास रखा जाता है। और जो passport होता है दोस्तों, जब आप वेकेशंस के लिए जाते हो या इमरजेंसी कोई होता है तो उस समय जो कंपनी होती है passport आपको देती है, ओके। अदर कंपनियों में देखा जाएगा ऐसे ही होता है, बहुत सारी कंपनी में जो होता है जो passport होता है कंपनी के पास जमा हो जाता है। और जो स्पेशली देखा जाएगा जो ड्राइवर या बेयर हाउस ड्राइवर में जो लोग आते हैं उनका passport भी जमा हो जाता है ज़्यादा करके, ओके दोस्तों। क्योंकि देखा है, मैंने देखा है बहुत सारे मेरे जो फ्रेंड्स हैं उनका जो passport होता है उनके पास नहीं होता है, कफिल्स के पास होता है, ओके।
और बहुत सारे दोस्तों मैं देखा हूँ दोस्तों जिनके पास आज़ाद वीज़ा होता है, ओके, उनका जो passport होता है उनके पास होता है, मतलब जो आज़ाद वीज़ा होता है उनका passport उनके पास होता है, क्योंकि उनका खुद का वीज़ा है, ओके, क्योंकि वो वीज़ा को खरीद के आए हैं Kuwait के अंदर, तो वो कहीं भी जाके ओपन माइंड कहीं भी काम कर सकते हैं, उनके लिए कोई रुकावट नहीं है, ओके। अगर आप कंपनी के अंदर काम करने के लिए आते हो दोस्तों तो आपको रूल्स एंड कंडीशन के हिसाब से आपको चलना पड़ेगा और जो passport होता है वो ऑफिस मतलब कंपनी के पास ही जमा रहेगा। जब आपको passport चाहिए तो उसके लिए फॉर्म लेटर होता है, जब आप उसे फिलअप करोगे ओके, तो उसमें आपको पूरा डिटेल्स आपको देना पड़ेगा कि आप passport क्यों ले रहे हो, किस वजह से आप ले रहे हो, ओके, आप घर पे जाने के लिए ले रहे हो कि आप कोई इमरजेंसी पड़ गया उसके लिए आप ले रहे हो, तो आपको वो मेंशन करना पड़ता है, ओके। तो ये बहुत सारी कंपनियों में ऐसी होती है, passport को जमा किया जाता है फॉर सिक्योरिटी के लिए, ओके। और मेरी कंपनी को मैं आपको बताता हूँ, जिस कंपनी में मैं काम करता हूँ दोस्तों, तो मेरी कंपनी जो है दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शंस देती है। अगर आप सिक्योरिटी के लिए passport जो है दोस्तों ये कंपनी के पास जमा करना चाहते हो तो आप कंपनी को दे सकते हो, अदरवाइज ये passport हम लोग पर्सनली अपने पास रख सकते हैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए, ओके। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा कंपनी का कि कंपनी यहाँ पे कोई गुलाम बना के नहीं रख रही है, ओके। क्योंकि बहुत जगह जो होता है दोस्तों passport जब जमा हो जाता है ना दोस्तों, लोगों के साथ बहुत सारे गलत बर्ताव भी होते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं, क्योंकि passport आप लोग के पास है ही नहीं, आप कहाँ भाग के जाओगे, ओके। तो मतलब यहाँ पे ऐसा होता भी है gulf country में, ओके। तो, तो देखा जाएगा कफिल जो होते हैं उनके बहुत सारे प्रॉब्लम उनके साथ क्रिएट करते हैं, क्योंकि passport उनके पास होता है और बिना passport का आप घर पे भी जा नहीं सकते, ओके। तो I am thank you so much about my company for krh. तो हमारी krh company में ऐसा बिल्कुल नहीं है, आप passport चाहिए तो आप अपने पास रख सकते हो, अदरवाइज आप कंपनी के पास आप सिक्योरिटी के लिए भी रख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे दोनों ऑप्शंस दिया जाता है। तो ये मतलब passport इसके लिए ही रखा जाता है कि आप कहीं खली बली मत होइए, ठीक है, खली बली होके आप काम मत करिए। खली बली का मतलब ये होता है जैसे आपका वीज़ा ख़त्म हो गया और आपको लग रहा है कि आपको कंपनी के अंदर कम पैसा मिल रहा है, तो लोग क्या करते हैं भाग के जाके काम करते हैं, कहीं भी जाके छुप छुप के काम करते हैं, ओके। तो लोग के पास passport होता है तो लेके चले जाते हैं, ओके। तो इसके लिए कंपनी passport को अपने पास रखती है। तो ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था। तो कुछ कंपनी को, कुछ कंपनी होती है passport अपने पास रखती है, कुछ कंपनी जो होती है passport अपने पास नहीं रखती है, ओके। तो मैं सोचा आप लोग के बीच में शेयर कर दूं दोस्तों। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो वीडियो सब्सक्राइब कर सकते हो, घंटी को भी दबा सकते हो, तो जो भी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो बनाऊंगा दोस्तों तो उसकी नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा, okay. See you next video, have a good day.